UTTAR PRADESH सरकार में विभागों का आवंटन हो चुका है और तमाम मंत्री आज अपना पदभार भी ग्रहण कर रहे हैं। डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्या ने भी आज कुर्सी संभाल ली है और अब विभाग, नए विभाग की जिम्मेदारी का निर्वहन करेंगे। सर, पिछली बार बहुत अच्छा चला आपका, पीडब्ल्यूडी विभाग ने काफ़ी सड़कें बनाई सारी, अब नया विभाग मिला है ग्राम विकास, किस तरह से काम करेंगे और कैसे UTTAR PRADESH आगे बढ़ेगा?
नहीं, शानदार ढंग से काम करेंगे। जो भी योजनाएं भारत सरकार के माध्यम से, प्रदेश सरकार के माध्यम से बनी हुई हैं, जिनके लिए बनी हुई हैं, उन तक पहुंचाने के लिए अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे। बैठक करके कार्य योजना तैयार करेंगे। सौ दिन में हमें क्या करना है, फिर छः महीने में क्या करना है, वर्ष भर में क्या करना है, पूरी कार्य योजना बना करके जो योजनाएं जिनके लिए बनी हैं उन तक पहुंचाने के लिए कोई कमी शेष नहीं छोड़ेंगे।
सर, नरेगा सहित तमाम जो है वो चीज़ें आपके विभाग के अंडर में जो है वो आ गई हैं। आप ग्राम विकास विभाग काफ़ी ग्रामीण एरिया का भी विकास करता है, सारी चीज़ें हैं। तमाम जॉब की भी जो है वो आ, लोगों को वो रहती है, उम्मीदें रहती हैं कि रोज़गार मिले, तो ये रोज़गार सृजन कैसे होगा?
देखिए, जो जो भी होगा, मैंने कहा ना अभी एक बार बैठक करने दीजिए, बैठक करके पूरी चीज़ चर्चा करके जो जो योजनाएं सरकार के माध्यम से उपलब्ध हैं और जिनके लिए उपलब्ध हैं, चाहे वो रोजगार की दृष्टि से, चाहे निर्माण की दृष्टि से, चाहे विकास की दृष्टि से, जिनके लिए योजनाएं उन तक पहुंचाने का काम करेंगे।
एक आखिरी सवाल ये था कि तमाम लोगों ने जो है वो चार्ज ले लिया। सर, ये बहुत बड़ा विभाग है, ये मतलब कि ग्रामीण एरिया से लेके सारे प्रधान, सारी सब सब आपके अंडर में जो है वो आते हैं, तो बड़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं लोगों की आपसे कि केशव जी जो है वो पीडब्ल्यूडी छोड़कर अब यहाँ आए हैं।
नहीं, उम्मीदों पे के, के, केशव प्रसाद भी और पूरी सरकार और लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरेगी।
बातचीत के लिए शुक्रिया। जाहिर है कि एक बड़ा विभाग केशव प्रसाद मौर्य जी को मिला है और उनका साफ तौर पर यही कहना है कि जो भी उम्मीदें लोगों की हैं उस पर खरा उतरने का काम करेंगे और सरकार भी अच्छे ढंग से काम करेगी। कैमरामैन गिरीश के साथ सीमा नकवी, भारत समाचार, लखनऊ।